मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। आप देख रहे हैं हमारे चैनल Technogywithvivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज से हमने एक श्रृंखला शुरू की है जिसमें हम आपको कुछ बेसिक C Programming के जो है प्रोग्राम्स बनाकर आपको लाइव डेमो देकर यहाँ पर बताएंगे और समझाएंगे कि c language कितनी आसान है और बेसिक है सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। अगर आप कोई भी लैंग्वेज सीखना चाहते हैं तो c language आपको आनी ही चाहिए। उससे आप जो भी आने वाली लैंग्वेज को सीखेंगे वो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको एक सिंपल सा Factorial का program जो है बनाकर दिखाएंगे। उसके लिए मैं आपको ये जो हमारी वेबसाइट है वहाँ से ये Factorial का program है और मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। आ, अगर आप बिगिनर हैं तो आप कॉपी बिल्कुल नहीं करेंगे, आप जो है इसको टाइप कर कर ही लिखेंगे। मैं जिस सिस्टम पर दोस्तों इसको बनाने जा रहा हूँ वो code block जो है ये आईडी है और यहाँ पर हम इसको रन कर सकते हैं program को। अगर आप डेस्कटॉप पर यूज़ करते हैं तो आप जो है इसको यहाँ पर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा मोबाइल फ़ोन में आप किसी भी एप्लीकेशन पर program बना सकते हैं। कोई भी ऐसा किसी का फेवरेट या कोई ऐप नहीं है। जो भी आपको कंपाइलर ऐड मिल जाए सी का, उस पर आप program बनाइए। हमारा मेन मकसद है कि हमें C Programming, सी के program जो है समझ आने चाहिए। तो दोस्तों, हम यहाँ से कॉपी करके लाए हैं क्योंकि हम वीडियो बड़ा नहीं करना चाहते हैं। आपने देखा होगा यहाँ पर अगर टाइप करने हम बैठ जाएंगे तो अल्टीमेटली हमारा वीडियो बड़ा हो जाएगा और उसका कोई मीनिंग नहीं है। देखिए दोस्तों, ये जो program है, आप जब जैसे ही c language पढ़ेंगे आपको बताया जाएगा ये लाइब्रेरी फाइल्स हैं, ये बहुत ज़रूरी होती हैं क्योंकि आप ये जो भी वेरिएबल्स और ये प्री डिफाइंड फंक्शंस को यूज़ करने वाले हैं ये सभी इसके अंदर पहले से डिफाइन होते हैं। हम मेन फंक्शन बनाने वाले हैं, इंटीजर टाइप का है क्योंकि हमें जो वैल्यू आएगी दोस्तों वो हमारी इंटीजर रहेगी। अब आपको ये जो आप वेरिएबल्स देख रहे हैं ये भी इंटीजर टाइप के हैं क्योंकि Factorial के program में आपको कहीं पे भी अक्षरों का कोई संबंध नहीं है, अल्फ़ाबेट कहीं नहीं लिखना है, आपको जो भी लिखना है वर्ड में ही हम कह सकते हैं कि नहीं लिखना है आपको। आपको सिर्फ और सिर्फ Factorial अगर चार दिया है तो चौबीस, पाँच दिया है तो एक सौ बीस, ये सभी जो है इंटीजर में होंगे, मतलब कि एक नंबर वाली वैल्यू होगी। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे तीन वेरिएबल ले लिए हैं जिसमें एन जो हम नंबर लेंगे, आई हम जो लूप चलाएंगे जो कि एन तक चलेगा, और Factorial को हम यहाँ पर वन ले रहे हैं। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि वन देने के बाद यहाँ अगर हम ज़ीरो देंगे तो जो भी कुछ इंटू होगा वो ज़ीरो हो जाएगा, उसका कोई मीनिंग नहीं है। तो यहाँ पर हमने इसको वन दे दिया है, वन का इंटू आप वन से करेंगे तो आपको सेम नंबर मिलेगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने एक नंबर को स्टोर करा लेना है। मान लीजिए हम जो भी नंबर यहाँ पर देंगे वो स्कैन एफ की मदद से यहाँ पर स्टोर हो जाएगा। ये इफ़ जो है चेक कर रहा है कि क्या आपका नंबर ज़ीरो से छोटा तो नहीं है, अगर है तो फिर ये रन नहीं करेगा और यहाँ पर आपको एक मैसेज दे दिया जाएगा कि which is more than one, ऐसा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है, बड़ा है दोस्तों, तो एक लूप चलेगा, वन से चलेगा, कहाँ तक चलेगा, आई के बराबर और आई से कम तक इसको चलाया जाएगा। Then इसको प्लस प्लस किया जाएगा दोस्तों, तो आपकी Factorial में जो वैल्यू आएगी वो इंटू होकर जो है आप देख रहे होंगे ध्यान से, वो इंटू होकर जो आई में जो वैल्यू रहेगी वो वैल्यू Factorial के अंदर जो है सेव होती जाएगी। और जैसे ही ये लूप चल जाएगा, मान लीजिए हमने यहाँ पर नंबर दिया चार, तो पहला वन चला, फिर इसके बाद जब प्लस प्लस होगा तो टू, टू इंटू वन, फिर होगा तो थ्री इंटू टू, फिर होगा तो फोर इंटू थ्री। इस तरीके से दोस्तों ट्वेंटी फोर आपका जो Factorial के अंदर डेटा स्टोर हो जाएगा और बाद में हम जो है इसको प्रिंट करा देंगे। तो मैं अभी आपको इसको जो है यहाँ से सेव करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मान लीजिए मैं यहीं पर इसको सेव कर रहा हूँ, मैंने इसको नाम दे दिया है। आप लोग भी अपने मोबाइल फ़ोन्स में जहाँ भी इसको चला रहे हैं वहाँ पे आपको इसको नाम देना पड़ेगा, इसका एक्सटेंशन देना पड़ेगा डॉट सी, और यहाँ पर इस तरीके से हम इसको सेव कर देते हैं। देखिए दोस्तों ये सेव हो गया है। ये आपको एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी देता है Code block की। अगर आप यहाँ पे बिल्ड और रन कर सकते हैं तो इसकी एक ई एक्स ई फाइल भी जो है दोस्तों बन जाती है, जो कि ट्रांसफ़र की जाती है और जो कि मेन हम उसको सॉफ्टवेयर कह सकते हैं, क्योंकि उसमें प्रोग्रामिंग कोड नहीं होता है और प्रोग्रामिंग कोड दिया भी नहीं जाता है। तो मान लीजिए दोस्तों हम यहाँ से आपको रन करा के दिखा रहे हैं, ये जैसे ही रन होगा तो आप देखेंगे ये आ गया है और यहाँ पर आपसे इंटीजर वैल्यू पूछ रहा है, तो हमने जैसे ही चार यहाँ पर देना है, ये देखिए मैंने जैसे एंटर किया तो लिखा आ गया Factorial ऑफ फोर। मैं इसको नीचे करके आपको कोड के साथ इसको समझा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये प्रिंट एफ आया, एंटर एन इंटीजर, ये आपको दिख रहा होगा। हमने जैसे ही चार वैल्यू दी वो स्कैन एफ की मदद से यहाँ एन के अंदर स्टोर हो गई है। इसने चेक किया, हाँ जीरो से बड़ा है तो यह यहाँ पर आ गया। इसके बाद ये एन कब तक चलेगा दोस्तों, ये चार तक चला और इसने जो है इसको इंटू करना शुरू किया तो one into two, two into three, three into four, इस तरीके से ये फोर का Factorial ला के यहाँ पर ट्वेंटी फोर आ गया है। तो दोस्तों ये एक बहुत ही आसान सा एक प्रोग्राम था, आप इसको फिर से रन करा के देख सकते हैं। जो भी आप वैल्यू यहाँ पर देंगे आपको ये उसका Factorial लाकर दे देगा। पाँच का Factorial वन ट्वेंटी होता है इस तरीके से। और ये देखिए आपको दिखाता भी एग्जीक्यूशन टाइम कितना कम समय ये ले रहा है। इस तरीके से आप जो है दोस्तों Factorial के प्रोग्राम को बना सकते हैं। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, समझ आया होगा। इसी तरीके की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। Thank you.